सो, अब एक और कॉन्सेप्ट को इंक्लूड करते हैं यहाँ पे, दैट इज़ सेविंग। ये किसी भी इकोनॉमी के लिए uh, बड़ा एक सिग्निफिकेंट इंडिकेटर होता है, मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स में से एक इंडिकेटर है ये। और किस तरीके से ये करंट अकाउंट के साथ लिंक्ड है इसको थोड़ा सा स्टडी करते हैं। बेसिकली यहाँ पे हम एक टर्म यूज़ कर रहे हैं नेशनल सेविंग। इसको बाद में हम डिसइंटीग्रेट करेंगे कि नेशनल सेविंग्स में कौन कौन सी सेविंग्स आती हैं, लेकिन हम लोग यहाँ पे एक वर्ड यूज़ कर रहे हैं नेशनल सेविंग। ये बेसिकली पहले क्लोज इकोनॉमी की बात करते हैं, फिर ओपन इकोनॉमी की तरफ चलेंगे। क्लोज इकोनॉमी के अंदर आपने जो नेशनल अकाउंट को अंदर स्टडी किया या जीएनपी की इक्वेशन पढ़ी, that was Y is equal to C plus I plus G. अब नेशनल सेविंग से मुराद आपकी इनकम का वो पार्ट होता है जो प्राइवेट कंजम्पशन और गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर से बच जाता है। अब प्राइवेट कंजम्पशन को आपने सी से शो किया और जी आपकी गवर्नमेंट परचेजेज हैं, तो rest is I. That means आपके पास saving is equal to investment. और ये क्लोज इकोनॉमी के केस में तो ये हमेशा से ट्रू ही होगा। अगर अगर इसको हम नोटेशनली देखें तो यहाँ पे इस पॉइंट इन टाइम के ऊपर I is equal to Y minus C minus G, और यहाँ पे इसको हम लोगों ने कह दिया S is equal to I। अब एक और चीज़ ये है कि जो इकॉनमीज़ होती हैं वो अपनी वेल्थ के इंक्रीज़ की बात करती हैं और हमेशा उनका ऑब्जेक्टिव ये होता है कि ज़्यादा से ज़्यादा ग्रो करें। वो ग्रो कैसे होगा कि जैसे ज़्यादा से ज़्यादा कैपिटल आए और इन्वेस्टमेंट्स हों और अल्टीमेटली जिसे आप क्लोज इकोनॉमी के केस के अंदर आप कह सकते हैं सेविंग्स हों, क्योंकि जितनी आप कंजम्पशन, प्राइवेट कंजम्पशन कम करेंगे, गवर्नमेंट कंजम्पशन कम करेंगे, आपके पास सेक्शन बड़ा होगा और आप उसको इन्वेस्ट कर सकते हैं to increase the wealth of the economy. अब प्राइमरीली अगर आप यूएस की तरफ चलते हैं तो यूएस का जो इनकम का बड़ा पार्ट जो है ऑलमोस्ट 65 टू 70 परसेंट वो प्राइवेट कंजम्पशन में गुजर जाता है और इन्वेस्टमेंट उसका सेकंड लार्जेस्ट पार्ट होता है, that is 20 to 22 percent.
इसी तरीके से बहुत सी दूसरी कंट्रीज़ भी हो सकती हैं जिनके इनकम से जो बाकी रेस्ट पार्ट है वो किस तरीके से बिहेव करता है। लेकिन नॉर्मली यही ट्रेंड देखा गया है हर कंट्री के अंदर इनकम का एक बड़ा हिस्सा आपकी प्राइवेट कंजम्पशन की तरफ जाता है। सो, इस केस के अंदर अगर आप देखें तो ओपन इकॉनमी की जब हम बात करते हैं तो ये क्लोज इकॉनमी से थोड़ा सा डिफरेंट है। रिमेंबर हम लोगों ने ये डिस्कस किया था कि जब आप स्मॉल इकोनॉमी की बात करते हैं तो वहाँ पे हम आ, या क्लोज इकोनॉमी की सॉरी बात करते हैं तो वहाँ पे हमने ये डिस्कस किया था कि वो इकोनॉमी एक्सपोज ऑफ नहीं होगी with rest of the world और वो सिर्फ इंटरनल जितनी भी कंजम्पशन है उसकी बात करेंगे। लेकिन जैसे ही हम ओपन इकोनॉमी की तरफ गए तो हम लोगों ने ये कहा कि आप बोरिंग बाहर से भी कर सकते हैं। इस वजह से जो ओपन इकोनॉमी की सेविंग होगी वो बेसिकली I के साथ उसका एडिशन होगा करंट अकाउंट का। जितना करंट अकाउंट सपोज ज़्यादा होगा, सरप्लस में होगा, उतनी ही सेविंग्स ज़्यादा होंगी, और जितना ही करंट अकाउंट नेगेटिव माइनस में जाएगा या आपको आ, बुरे हालात होंगे तो इन केस उसके ऊपर भी इम्पैक्ट आएगा। इसको बड़ा एक सिंपल सी एग्जांपल से समझ लेते हैं कि किस तरीके से एक नेशन जो है वो करंट अकाउंट की फॉर्म में या ओवरऑल जो करंट अकाउंट की सिग्निफिकेंस है वो सेविंग्स में क्या बनती है। फ़र्ज़ किया पाकिस्तान ने जो है वो कोई एक प्लांट लगाना है या कोई भी किसी फॉर्म के अंदर, आप सपोज सी पैक की बात कर लेते हैं कि पाकिस्तान ये चाहता है कि पाकिस्तान के बिजली के इश्यूज सॉल्व हो जाएं। For that reason it needs investment, पैसे चाहिए। तो उस केस के लिए हम क्या करते हैं, हम बोरो कर लेते हैं। बोरो कहाँ से करते हैं? हम लोग चाइना से बोरो करते हैं। अब चाइना के लोगों से हम क्या कर रहे हैं, उनकी प्रेजेंट कंजम्पशन बोरो कर रहे हैं, जो भी वो खर्च कर सकते थे, लेकिन हमने उनसे बोरो किया और उनके साथ प्रॉमिस किया कि हम फ्यूचर के अंदर अपनी कंजम्पशन आपको दे देंगे। तो that is future consumption. इसके हिसाब से हम लोगों ने अपनी प्रेजेंट इनकम से ज़्यादा खर्चा कर लिया या इन्वेस्टमेंट कर ली, आप दूसरी सेंस में बात कर लें तो हम एट the same time अपनी सेविंग्स को, डोमेस्टिक सेविंग्स को बगैर छेड़े हुए, आपकी जो इनकम है उसमें से जो सेविंग आपने की है, सपोज आपके पास जो प्राइवेट कंजम्पशन है, जो आपके पास गवर्नमेंट स्पेंडिंग्स हैं, उसके अलावा जो सेविंग्स का सेगमेंट पड़ा हुआ है, उसके अलावा आपने ऐड ऑन किया आपके पास जो आ, करंट अकाउंट की फॉर्म के अंदर जो भी आपको डेफिसिट की फॉर्म में फाइनेंसिंग चाहिए या जो भी इन्वेस्टमेंट्स चाहिए किसी भी हिसाब से, तो वो आपने बोरो कर ली। अब यहाँ पे सिर्फ ये होगा, वो जब आप बोरो कर लिया आपने पैसा, उनकी प्रेजेंट कंजम्पशन को बोरो कर लिया, आपकी इन्वेस्टमेंट भी इंक्रीज़ हो गई, लेकिन एट द सेम टाइम जितनी आपकी इन्वेस्टमेंट इंक्रीज़ हुई है उतनी आपकी इंडेटनेस फ्यूचर के लिए बढ़ गई है। तो वो आपने ज़हन में रखना होगा और वो उसको रीपे भी करना होगा। अब यहाँ पे आ, एक चीज़ इसके अलावा भी याद रखना ज़रूरी है कि विलिंगनेस भी चाहिए। जिस कंट्री से या जिस नेशन से आप उनकी प्रेजेंट कंजम्पशन ले रहे हैं उसकी विलिंगनेस भी चाहिए और रिसोर्सेज भी चाहिए। अगर सपोज़ रिसोर्सेज यूएसए के पास काफ़ी ज़्यादा हैं, अगर हम उनसे कोई फंडिंग किसी चीज़ की चाहते हैं तो उनके उसके लिए उनकी विलिंगनेस का होना ज़रूरी है। वो अपनी प्रेजेंट कंजम्पशन आपके लिए सेक्रीफाइस कर रहे हैं कि आप अपनी नीड को पूरा कर लें और in return after some time with interest या जो भी सेटलमेंट्स होती हैं, आफ्टर सम टाइम आप उनको सपोज वापस करें किसी भी फॉर्म के अंदर, तो विलिंगनेस होगी। सो इन दैट केस आपके पास जो सेविंग है वो भी आपके पास करंट अकाउंट में किसी ना किसी तरीके से काफ़ी ज़्यादा लिंक बन जाती हैं, जो हम लोगों ने इस इक्वेशन में स्टडी किया।